मद्धी प्रदेश सरकार द्वारा किसानों के लिए 48 करोड रुपे की लागत से माइक्रो सिचाई परियोजना लाई गई पर यह परियोजना किसानों के लिए अभिशाप साबित हो रही है योजना में 34 गाउं लाभनवित होंगे परंदु गाउं के किसानों तक पूरी तरह पानी आज भी नहीं पहुच पाया है वहीं पाइपलाइन का फूटना आम बात हो चुकी है जिसमें किसानों की फसल बरबाद हो रही है किसानों का आरोफ है कि नहर को लेकर लगाता शिकायत के बाद भी विभाग ने इस और कोई ध्यान नहीं दिया और इसका खामिया जा उन्हें भुगतना पड़ा है किसानों ने बताया कि लेक्षमी सीविल इंजिनियरिंग के ठेकेदारों द्वारा बिठाये गए इंजिनियरों का रवया ठीक नहीं है यह किसानों की समस्या को सुनकर हवा में उड़ा देते हैं जबकि लक्षमी सिविल्स इंजिनियरिंग को दो साल का मेंटिनेस का काम देखना है किसान भगवान सी ने बताया कि उनका 15 क्यूंटल का पास और 5 क्यूंटल तूर का नुक्सान हुआ है वहीं अन्य किसान भीमसी ने बताया कि उनकी चैने की फसल पूरी तरह बरबाग हो चुकी है खेट तालाब बन गया है जिसके कारण आगामी दो महां तक बोवनी करना संबव नहीं है अत्य वरष्टी के कारण जो नुक्सान हुआ था उसका मौजा आज तक नहीं मिला है और वरतमान नुक्सान का मौजा भगवान ही जाने कब मिले आज से तीन दिन पहले भी पाइप लाइन फूटने से बढ़वारा पंचायत के किसानों का भारी मात्रा में नुक्सान हुआ था बढ़वा से रफिक मुंडा की रिपूट अगली बार भी एक बार फुट गई जब भी हमारा बहुत नुक्सान हुआ जब भी हमने सहिन करी चलो यार होता है तो यह डबल में भी हो गया और यह चने की भसल पुरी नस्ट हो गया हमारी कटत निकल लेटे हुण है और यह बाहु यह जो ने सकता है शो यह तक गयुदी ओर नकल लेते हैं यह तक बेंने घृर का याप यह कंटता किुद 12 इका यह और घमिन नहीं हुआ ज़ी पूरी नस्ट हो अब इसमें बीज रोज बचर ने आई कई बूर भी नी सकते अब इसमें एक कुंडल का समझ लो नुकसान हो गया दो कुंडल भोते हैं नहीं बीज बोरी का आप मैं मलब एक कुंडल चना बहा था अब में किता और उसमें बीज एक बोरी निकलता है लगवागे ना अच्छा तो मतला भी नुकसान हो गया तो और भी यह पहले की लगे वी थी तो यह अभी तो यह भी तो यह भी तो आप देख रहे हैं हमारा कैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब परें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूलें